अस्सलाम वालेकुम, welcome to Codanics. और SQL या SQL की इस सीरीज़ में मैं आपको अगेन खुश आमदीद कहता हूँ। इस स्पेसिफिक लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि डेटाबेस कैसे बनाना है और बेसिकली हम कमांड प्रॉम्प्ट को यूज़ करेंगे। सबसे पहले आप स्टार्ट में जाएं, कमांड प्रॉम्प्ट में जाने के बाद यहाँ पे आप इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लें। अगर नॉर्मली रन करना है फिर भी आप कर सकते हैं, बट I would recommend कि आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करें। यहाँ पे जाने के बाद आप लिखें MySQL, MySQL लिखेंगे, शिट ये तो एरर दे रहा है। अब एरर को कैसे रिजॉल्व करें, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा, आपने याद हो आपको आपने यूज़र नेम और पासवर्ड दिया था, तो यहाँ पे पहले यूज़र नेम दें, माइनस पी लिखें, तो रूट हमारा यूज़र नेम है, माइनस पी लिखने के बाद यहाँ पे पासवर्ड ऐड करें जो आपने लिखा है। लिखने के बाद आपके पास इस तरीके से SQL ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डेटाबेस बनाना है, लेकिन उससे पहले हमें देखना भी पड़ेगा कि SQL के अंदर ऑलरेडी जो आपका रूट यानी कि लोकल आपके पीसी के अंदर SQL की लैंग्वेज को यूज़ करते हुए कौन कौन से डेटाबेसेस हैं। उसके लिए आप लिखेंगे शो डेटाबेसेस, फिर इसके बाद ये देखें एंटर मारा मैंने नहीं चला, तो आपको क्या लिखना पड़ता है, आपको सेमी कॉलन लगाना पड़ता है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से ये डेटाबेसेस आ जाएंगे। मैं अगेन करता हूँ शो डेटाबेसेस सेमी कॉलन और एंटर किया तो ये मेरे पास डेटाबेसेस के नेम आ चुके हैं। अब हमने करना क्या है कि डेटाबेस जैसे ये सारे बने हुए हैं, इसके अंदर मैं एक नया डेटाबेस क्रिएट करता हूँ। मैं लिखूँगा क्रिएट, बड़े कैपिटल लेटर्स में लिख लें, स्मॉल में डजेंट मैटर, क्रिएट डेटाबेस, और डेटाबेस का नेम लिखता हूँ अम्मार, या इसको मैं कर लेता हूँ Codanics DB, ठीक है। मैंने इसका डेटाबेस का नेम रखा, उसने कहा query okay, one row affected, that means हमारी कमांड रन कर गई, कोई एरर नहीं आई। तो अगेन मैं लिखूँगा शो डेटाबेसिस, तो इस तरीके से हमारे पास ये डेटाबेसेस शो हो गए। तो आप देखें यहाँ पे हमारे पास Codanics DB जो है वो उस तरीके से यहाँ पे शो हो चुका है। अब इसको यूज़ कैसे करना है, मतलब जितनी भी कमांड मैं यहाँ पे रन करूँ वो Codanics DB में कैसे जाएंगी, तो उसके लिए मैं लिखूँगा यूज़, यूज़ Codanics DB। जैसे मैंने केस सेंसिटिव उसे लिखा है वैसे लिखना, तो मैं DB भी वैसे लिखूँगा। तो ये देखें डेटाबेस चेंज्ड, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डेटाबेस चेंज कर दिया। अब नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं कि हमने टेबल कैसे बनाना है, ठीक है जी।